नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रविकांत, आप देख रहे हैं RD News. इस वक्त की बड़ी खबर, गोरखपुर पुलिस ने दो ठगों की तलाश में चलाया सर्च ऑपरेशन। एक ही मोबाइल में पंद्रह अलग अलग सिम कार्ड लगाकर की ठगी। कामा क्षेत्र में ऑनलाइन ठग बदमाशों की तलाश में उत्तर प्रदेश के गोरखपुर सिद्धार्थ नगर के आधा दर्जन व्यक्तियों के साथ एक ही मोबाइल में पंद्रह अलग अलग सिम लगाकर ठगी की वारदात को अंजाम दिया, जिसमें उत्तर प्रदेश पुलिस ने मोबाइल लोकेशन के आधार पर कामा मेवात क्षेत्र के दो साइबर ठगों को चिन्हित कर उनकी तलाश में कामा मेवात क्षेत्र के गांवों में पहुंचकर तलाश की गई है। जहां कामा थाना अधिकारी देरावर सिंह भाटी ने बताया कि उत्तर प्रदेश के गोरखपुर सिद्धार्थ नगर थाने के हेड कांस्टेबल श्रवण कुमार यादव के नेतृत्व में पुलिस टीम ने कामा थाना पहुंचकर अवगत कराया कि उत्तर प्रदेश में करीब आधा दर्जन मामले साइबर ठगी के दर्ज किए गए हैं, जिनके दो आरोपी कामा क्षेत्र के हैं। उत्तर प्रदेश पुलिस द्वारा चिन्हित किए गए दोनों ही आरोपी बड़े शातिर बताए गए हैं, जिन्होंने अपने एक ही मोबाइल में अलग अलग पंद्रह सिम लगाकर लोगों के साथ ठगी की घटनाओं को अंजाम दिया है। कामा थाना पुलिस के साथ मोबाइल लोकेशन के आधार पर दोनों ठग बदमाशों की तलाश में पुलिस टीम के द्वारा सर्च ऑपरेशन भी चलाया गया। सिद्धार्थ नगर थाने के हेड कांस्टेबल श्रवण कुमार यादव ने बताया कि कामा क्षेत्र के दो ठग बदमाशों ने एक ही मोबाइल में करीब पंद्रह अलग अलग सिम कार्ड लगाकर ठगी की घटनाओं को अंजाम दिया गया है। ठग बदमाशों ने ठगी की घटना करने के बाद इस मोबाइल में अलग अलग सिम का प्रयोग किया है। जिन सिमों का प्रयोग किया जाता है वह सब फर्जी होती हैं और उनके द्वारा ठगी की घटनाओं को अंजाम दिया जाता है। दोनों आरोपियों को पुलिस ने चिन्हित कर लिया है, जिनकी तलाश में सर्च ऑपरेशन चलाया गया। जहां कामा थाना क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले कई गांवों में कामा थाना पुलिस को साथ लेकर ऑनलाइन ठगों की तलाश में दबिश दी गई, जहां कामा थाना पुलिस द्वारा भी उत्तर प्रदेश पुलिस को पूरा सहयोग दिया गया। जहां गोरखपुर सिद्धार्थ नगर थाने के हेड कांस्टेबल श्रवण कुमार के नेतृत्व में पुलिस टीम ने दबिश दी है, जहां दबिश के चलते अपराधी बदमाशों में भी हड़कंप मचा हुआ है। जहां कामा थाना क्षेत्र में आए दिन अन्य राज्यों की पुलिस आती हैं और ऑनलाइन ठग बदमाशों की तलाश में सर्च ऑपरेशन चलाती हैं। ऐसा ही एक मामला आया है जिसमें पंद्रह अलग अलग सिम कार्ड लगाकर एक ही मोबाइल द्वारा ठगी की गई है, जहां पुलिस ने भी अपराधियों को चिन्हित कर लिया है और उनके गांवों में व ठिकानों पर दबिश दी गई है, लेकिन पुलिस के हाथ कोई भी सफलता नहीं लग पाई है। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारी सभी खबरों को अपने दोस्तों तक शेयर अवश्य करें।